हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम एग्जामिनेशन में बहुत ही ज़्यादा पूछे जाने वाले question write C program to calculate rate constant of a first order reaction को डिस्कस करेंगे। हम देखेंगे कि हम किस प्रकार से C Program बनाएंगे कैलकुलेट करने के लिए rate constant of a first order reaction. ठीक है, तो सबसे पहले हम सोल्यूशन लिखेंगे, तो उसमें हम इंट्रोडक्शन लिखेंगे कि as we know the rate constant of a first order reaction. जैसे कि हम जानते हैं कि जो हमारी फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन होती है उसका Rate Constant होता है K equal to two point three zero three upon में T log A upon A minus X. ठीक है, तो यहाँ पे के क्या है, Rate Constant है और टी जो है टाइम इंटरवल है। ठीक है, और हम जानते हैं कि जो ये ए है ये क्या है, initial amount of reactant substrate है। ठीक है, जब रिएक्शन शुरू हुई थी टी इक्वल टू ज़ीरो पे, तो जो अमाउंट थी ये हमारा है रिएक्टेंट है और ये प्रोडक्ट है। ठीक है, तो जो अमाउंट थी वो क्या थी हमारी ए थी। ठीक है, जिसको हमने क्या लिखा रखा है initial amount of reactant substance, इसको हम जो है ए ज़ीरो से जो है रिप्रेजेंट करेंगे। और टी इक्वल टू जो टी टाइम था उसमें क्या हुआ था, कुछ जो पार्ट था ए का वो कन्वर्ट हो गया था बी में। ठीक है, तो हमने माना कि जो हमारा टी इक्वल टू टी पर क्या हुआ, ए से कुछ सब्सटेंस जो है यानी कि एक्स जो है वो क्या हो गया, कन्वर्ट हो गया बी के अंदर। ठीक है, तो यहाँ से क्या होगा, एक्स जो हो जाएगा निकल जाएगा। अब जो T equal to T time पे कितनी ए की अमाउंट बच रही है, ए माइनस एक्स बच रही है। तो इसको हमने लिखा remaining amount of reactant substance, जो कि क्या है हमारी ए। ठीक है, तो ये हम यूज़ करेंगे हमारे प्रोग्राम के अंदर। अब हम देखते हैं कि हम इसका फ्लो चार्ट किस प्रकार से बनाएंगे। तो फ्लो चार्ट बनाने के लिए सबसे पहले मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि आपको कुछ बॉक्सेस का यूज़ करना होता है और हम क्या-क्या इसमें करने वाले हैं उसको आपको लिखना होता है बॉक्स के अंदर। तो सबसे पहले हम स्टार्ट लिखेंगे ओवल शेप बॉक्स के अंदर और इसके बाद हम इनपुट लेंगे initial and remaining amount of reactant and time interval. ठीक है, तो जो हमारी ए ज़ीरो थी और ए थी उसको हम इनपुट लेंगे और टाइम इंटरवल टी को इनपुट लेंगे और इनपुट वाली चीज़ों को हम ये जो है हमारे समांतर चतुर्भुज के अंदर लिख देंगे। उसके बाद फ्लो लाइन का यूज़ करते हुए हम कैलकुलेट करेंगे के यूजिंग this formula. इस फॉर्मूला हमने क्या करा है कि ये हमारा था two point three zero three upon T, इसको हमने फर्स्ट में लिख दिया और इसको ब्रैकेट में क्लोज कर दिया। सबसे पहले क्या होगा, ये सोल्व होगा, उसके बाद हमने इसको मल्टीप्लाई कर दिया log A upon A minus X, जो कि हमने माना था ए ज़ीरो अपॉन ए। ठीक है, तो यहाँ पे हमने लिख दिया log टेन। यहाँ पे log टेन लिखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आप केवल log लिखोगे तो ये नेचुरल log को सोल्व कर लेगा, जिससे आपका आंसर जो है डिफरेंट आ सकता है। इसलिए हमने ब्रैकेट के अंदर क्या लिखा, log टेन, यानी कि ये टेन के बेस पे इसको सोल्व करेगा ए अपॉन ए, ये हमने लिख दिया फॉरवर्ड स्लैश अपॉन ए। ठीक है, मतलब क्या हो जाएगा, ए ज़ीरो में ए का डिवाइड होगा और इसको हमने ब्रैकेट के अंदर क्लोज कर दिया। तो इस तरह से ये फॉर्मूला क्या करेगा, कैलकुलेट कर लेगा के को, क्योंकि हमारा है Rate Constant। फिर इसके बाद हम प्रिंट करेंगे के को। ठीक है, फ्लो लाइन का यूज़ करते हुए प्रिंट करेंगे के को, और इसको भी ये जो आउटपुट है इसलिए हम इसको क्या करेंगे, समांतर चतुर्भुज के अंदर बॉक्स के अंदर पैक कर देंगे। और उसके बाद हम क्या करेंगे, प्रोग्राम को एंड कर देंगे। अब हम देखते हैं कि हम इसका प्रोग्राम कुछ किस तरह से लिखेंगे। तो प्रोग्राम लिखने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जो भी आपकी ये फर्स्ट जो होता है हेडर फाइल उसको इंक्लूड कर लेना है। तो हेडर फाइल हम क्या यूज़ कर रहे हैं, फर्स्ट हम यूज़ कर रहे हैं इंक्लूड करेंगे S T D I O dot H को। इंक्लूड करने का तरीका आपको पता है, पहले आपको हैशटैग लिखना है, फिर इंक्लूड लिखना है, फिर ये वाला एरो के निशान आपको बनाने हैं और उसके अंदर आपको S T D I O dot H लिखना है, ठीक है। फिर सेकंड आपको इंक्लूड करना है कोन आई ओ डॉट एच, इसी तरह से इंक्लूड करना है मैथ डॉट एच। यहाँ पे हमने math dot H library क्यों इंक्लूड करी, क्योंकि यहाँ पे हम लॉग वाले फंक्शन का यूज़ कर रहे हैं, इसलिए हमको मैथ वाली लाइब्रेरी भी इंक्लूड करनी है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे हम हमारा मेन वाला पार्ट वॉइड मेन लिख देंगे। उसके बाद हम ब्रैकेट लिखेंगे। ब्रैकेट के अंदर हम सबसे पहले डिफाइन कर देंगे कि हम जो वैल्यू इसमें यूज़ कर रहे हैं फॉर्मूला के अंदर जो जो भी हमने कंपोनेंट यूज़ किए थे, जैसे के टी ए ज़ीरो ए, ये क्या वैल्यू है, ठीक है, इसकी जो वैल्यू है वो किस टाइप की है। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले डिफाइन कर दिया कि जो हमारा के है और टी है और ए ज़ीरो ए है, ये क्या है, एक फ्लोट वैल्यू है, ठीक है, इसके अंदर मतलब पॉइंट की वैल्यू भी हो सकती है, ठीक है। इसके बाद हम यूज़ करेंगे क्लियर स्क्रीन फंक्शन का। क्लियर स्क्रीन फंक्शन का यूज़ क्यों करते हैं, हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था। ये क्या करेगा, जो आपकी रिजल्ट वाली स्क्रीन होगी उसको क्लियर कर देगा। इसके बाद हम प्रिंट एफ स्टेटमेंट का यूज़ करेंगे और प्रिंट करवाएंगे initial amount of reactant substance. Print F हमारा जो स्टेटमेंट होता है उसको हम किस तरह से लिखते हैं, प्रिंट एफ लिख के इसके अंदर ब्रैकेट के अंदर इन्वर्टेड कोमा के अंदर हम ये इसके अंदर जो भी हमको प्रिंट कराना होता है वो लिखते हैं और लास्ट में हम क्या करते हैं, ब्रैकेट बंद करके सेमी कोलन लगा देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हमने बैकवर्ड बैक स्लैश एन का यूज़ इसलिए किया है क्योंकि जो भी हम यहाँ पे लिखेंगे वो क्या होगा, नेक्स्ट लाइन के अंदर दिखाएगा, ठीक है। इसके बाद जो भी हमको ये रिएक्टेंट की जो हमारी इनिशियल अमाउंट है वो एंटर करेंगे, उसको हमको स्कैन करना है। तो उसके लिए हम स्कैन एफ जो है हमारा स्टेटमेंट उसका यूज़ करेंगे और जो हम स्कैन करेंगे वैल्यू हम उसको कहाँ स्टोर करेंगे, ए ज़ीरो में, ठीक है, ए ज़ीरो में स्टोर करेंगे। और इसके लिए हम क्या, हम जानते हैं कि जो हमने ए ज़ीरो है शुरू में डिफाइन किया था, ये क्या एक फ्लोट वैल्यू है। तो फ्लोट वैल्यू के लिए जो हमारा फॉर्मेट स्पेसिफायर होता है वो क्या होता है, परसेंट एफ होता है, ठीक है। इसको हम लिखते हैं इन्वर्टेड कोमास के अंदर। फिर हम कोमा लगा के एम परसेंट ए ज़ीरो लिखते हैं, जो दिखाता है कि हमारी जो वैल्यू हमने एंटर की है वो कहाँ पे स्टोर होगी, ठीक है। ये क्या होता है, वेरिएबल होता है। फिर हम यहाँ पे क्या करेंगे, सेमी कोलन लगा के इस लाइन को क्लोज ख़त्म कर देंगे। और उसके बाद हम सेकंड जो हमारी remaining amount of reactant substance थी उसको प्रिंट करेंगे with the help of print F statement, ठीक है। और यहाँ पे लिख देंगे enter the remaining amount of reactant substance same as it is ऐसे लिखना है। फिर हम जो इसमें वैल्यू एंटर करेंगे उसको स्कैन कर लेंगे, क्योंकि हमने पता है कि हमने इसको फ्लोट डिफाइन किया था। यहाँ पे हम फ्लोट का इस फॉर्मेट स्पेसिफाई लिख के इसको स्टोर करा देंगे वेरिएबल ए के अंदर। इसी तरह से वापस हम क्या करेंगे कि यहाँ पे स्टेटमेंट लिखेंगे एंटर द टाइम इंटरवल के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमने प्रिंट एफ स्टेटमेंट लिखी एंटर द टाइम इंटरवल, और जो यहाँ पे हम टाइम इंटरवल एंटर करेंगे उसको हम स्कैन कर लेंगे और फॉर्मेट स्पेसिफायर जो कि हमने यहाँ पे फ्लोट यूज़ किया है तो परसेंट एफ लिख के इसको स्टोर कर देंगे स्मॉल टी जो हमारी वेरिएबल है उसके अंदर, ठीक है। अब हम जो हमने फॉर्मूला पहले डिस्कस किया था उसी का यूज़ करते हुए हम क्या करेंगे, कैलकुलेट करेंगे Rate Constant. तो ये फॉर्मूला हमने पहले यूज़ कर लिया, बताया था आपको मैंने कि एक फॉर्मूला हमारा कैसे आया, तो हमने इसे कैसे ही इसको लिख देना है। उसके बाद हमको जो के की वैल्यू हो ये प्रिंट करवानी है, इसके लिए हम क्या करेंगे, print F print F statement का यूज़ करेंगे और इसकी जो ये जनरल इसको हम कैसे लिखते हैं उसके अंदर हम लिख देंगे नेक्स्ट लाइन के अंदर rate constant of first order reaction is, और ये क्या है हमारा असाइनमेंट ऑपरेटर है। इसके बाद हम यहाँ लिख देंगे कि जो वैल्यू है हमें किस फॉर्मेट में चाहिए, तो यहाँ पर हम फॉर्मेट स्पेसिफायर परसेंट एफ लिख देंगे ताकि जो हमारी वैल्यू यहाँ से कैलकुलेट होके आएगी वो क्या आएगी, फ्लोट फॉर्मेट में आएगी, ठीक है। और यहाँ पे हम इसके इन्वर्टेड कोमा को क्लोज कर देंगे और यहाँ पे हम जो कोमा लगा देंगे और इसके बाद जो हम वैल्यू लिखते हैं, जो भी वेरिएबल लिखते हैं उसकी वैल्यू यहाँ पे प्रिंट होती है। जैसे कि हमने यहाँ पे के लिखा है तो के की वैल्यू जो होगी प्रिंट होगी और गेट सी एच यहाँ पे लास्ट में हम लिख देंगे, इसका यूज़ क्यों करते हैं पिछले वीडियो मैंने बता रखा है। और लास्ट में हम क्या कर देंगे, ये जो ब्रैकेट है इसको क्लोज कर देंगे। तो इस तरह से आप प्रोग्राम बना सकते हो और इसमें आप वैल्यू जो भी एंटर करोगे उसके हिसाब से क्या करेगा, Rate Constant की वैल्यू जो है कैलकुलेट करके प्रिंट कर देगा। तो कैसा लगा आपको वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में बताएं, कोई डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हो और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।